जैसा कर्म करोगे वैसा ही फल प्राप्त होगा ये कहावत हम सबने बहुत वार अपने जीवन में सुनी होगी लेकिन क्या सच में आप दिल से मानते हैं कि अच्छे कर्मों का फल अच्छा ही होता है अंदर से कोई स्पष्ट उत्तर नहीं आ रहा होगा क्योंकि हम अपने आस पास ऐसे बहुत से लोगों को देखते हैं जो जीवन वर अच्छे कर्म करते रहते हैं लेकिन इसके बावजूद उन्हें अच्छे फल प्राप्त नहीं हो पाते एक नोजवान कड़ी मेहनत करता है किसी परिक्षा में पास होने के लिए लेकिन उस परिक्षा के परिनाम मे उसे निरासा ही हात लगती है तो इससे तो यही सिद होता है कि जिन महापुरसों ने ऐसा कहा है कि अच्छे कर्मों का फल अच्छा ही होता है या तो वो महापुरस गलत थे या फिर हम कर्मों का लेखा जोका समझी नहीं पाते पर चिंता मत करिये क्योंकि आज की कहानी सुन किसी गाउं में हरिस और सोनु नाम के दो भाई रहते थे, पूरा गाउं जानता था कि वो कहने को भाई थे, लेकिन भाई जैसा प्रेम उन दोनों में नहीं था, हरिस बड़ा था और सोनु से वो बहुत तेज और चलाक था, उसने सोनु के हिस्से में आने वाली खेती कि जमीन भी खुद हडब ली थी, इसलिए सोनु के परिवार को बड़े ही कष्ट के दिन झेलने पड़ रहे थे, सोनु की पतनी अक्सर बिमार रहा करती थी, और उसके पास उसके इलाज तक के पैसे नहीं थे, लेकिन अपने भाई से विप्रित सोनु बड़े ही सीतल स्व पाल उठा करता था कि मैं किसी का बुरा नहीं करता, किसी के बारे में बुरा सोचता तक नहीं, तो मेरे साथ ऐसा क्यूं होता है, क्यों मेरी पतनी हमेशा बिमार रहती है, क्यों मेरे पास इतना भी धन नहीं है, कि मैं अपने जीवन को अच्छे से चला सकूं, क्यों मुझ तो पसानी नहीं है, वो सोचने लगा कि साइद बूरे कर्मों का फल अच्छा मिलता है, अच्छे कर्मों का फल अच्छा नहीं मिलता और धीरे धीरे ये संदे उसके मन में घर करने लगा। उसी गाउं से कुछ दूर एक सन्यासी अपनी कुटिया बना कर रहा करता था जब भी वो सन्यासी गाउं में भिख्षा मांगने के लिए आता तो सबसे एक ही बात कहता की जो तुने किया वो तेरे हिस्से और जो मैंने किया वो मेरे हिस्से सोनु इस बात का अर्थ कभी समझ नहीं पाया एक दिन जब वो गहरी चिंता में डूबा हुआ था तो उसके कानों में यही सब्द पड़े कि जो तुने किया वो तेरे हिसे और जो मैंने किया वो मेरे हिसे जैसी यह सब्द सोनु के कानों में पड़े वो गुस्चे से तिल्मिला उठा उसने गुस्चे में उस सन्यासी से कहा कि महात्मन आप हमेशा एक ही बात का रट लगाते रहते हैं जिसका कोई मतलब नहीं है अगर आपकी बात सत्य होती तो मैं जीवन में अच्छे कर्म करते आया हूँ तो मेरे हिस्से में तो अच्छे ही कर्म होने चाहिए थे अच्छा ही फल प्राप्त होना चाहिए था लेकिन मुझे कुछ भी अच्छा फल प्राप्त नहीं हुआ मेरी पतनी हमेशा बिमार रहती है खाने तक के पैसे नहीं होते हमारे पास सन्यासी ने बड़े ही सांस्वर में कहा कि ऐसा प्रतीत होता है भनते कि प्रिस्तितियों से तुम हार मान चुकी हो कठीन प्रिस्तितियों ने तुम्हारी सोच पर गहरा असन डाला है बूरे समय ने तुम्हारी सोच भी बदल कर रख दी तुम एक काम करना आज संध्या के समय कुछ फल लेकर मेरे आस्रम में आना फिर मैं तुम्हारे सारे सवालों का जवाब दूँगा और ये कहकर वो सन्यासी अपना भिक्षा पातर लेकर अगले घर की तरफ निकल जाता है संध्या समय सोनु ने कुछ फल खरी दे और गाउं से दूर उस सन्यासी की कुटिया की तरफ निकल पड़ा जैसे जैसे वो रास्ते पर आगे बढ़ रहा था उसे अथा सांति कानव वो रहा था क्योंकि रास्ता गाउं से दूर था इसलिए उसमें कोई हलचल नहीं थी बस र सुचा कि अगर मैं फल लेकर सन्यासी के पास नहीं गया तो मेरे सवालों का जवाब मुझे नहीं मिलेंगे इसलिए बंद्रों से वो फल बचाता हुआ वो सन्यासी की कुटिया तक पोचा जैसे ही सोनु उस कुटिया में पोचा वैसे ही सन्यासी बोल पड़ा अगर मन में था तो ये फल खिला क्यों नहीं दिये बंद्रों को ये सुनकर सोनु आश्चर्य चिकीत रह गया सन्यासी को कैसे पता चला कि उसके मन में बंद्रों को फल खिलाने की इक्षा उठी थी उसने पोचा कि महात्मन आपको कैसे पता चला कि बंद्रों को फल खिलाना मैं चाता ह सन्यासी ने बड़े ही सांस्वर में कहा कि जरूरी यह नहीं है कि मुझे कैसे पता चला हम तो सन्यासी हैं सबके मन के बात पड़ लेते हैं जरूरी ये बात समझना है कि जिस तरह एक बचड़ा हजारों गायों के बीच अपनी मा को ढूंड लेता है उसी प्रकार कर्म अपनी कर्ता को ढूंड ही लेता है ये कर्म मेरे हातों में होना लिखा था और ये कहकर सन्यासी ने उसके हाथ से फल लिए और बंदरों को खिलाना शुरू कर दिया सोनू इस बात का मतलब समझना ही पाया इसलिए उसने उस सन्यासी से सवाल किया कि महातमन मैं आपकी बात का आज स समझ नहीं पाया, किरप्या करके मुझ अज्यानी को इसका मतलब समझाने के अनुकंपा करें। सन्यासी ने बड़े सांट स्वर में कहना शुरू किया कि भंते मनुस्य को हमेशा यही लगता है कि वही करने वाला है, वही करता है और वही कर्म करेगा। लेकिन समझने की बात यह होती है कि कर्म आपका खुद चुनाव करता है, आप कर्म का चुनाव नहीं करते, अगर आप किसी कर्म को करने के योगे हैं, तो हजारों लोगों के बीच में से कर्म आपको अपने आप डून कर निकाल लेगा। इसलिए योगे बनने पर ध्यान दो, कर्म करने पर ध्यान मत दो, अगर तुम सिर्फ कर्म करने पर ध्यान दोगे, तो कभी योगे नहीं बन पाओगे। इन बंद्रों को देखो, इन बंद्रों ने छोटे छोटे कर्म करके पेड़ों पर चड़ना सीखा, गुलाटिया लगाना सीखा, और इसी प्रकार छोटे छोटे कर्म करते हुए ये मुस्तक पहुँच गया, और मुस्तक पहुँचने के बाद इनके पास इनका खाना जाब तो जाएगा, सन्यासी ने अगला कतन कहना शुरू किया, जो की बहुत ही जरूरी था, ध्यान लगा कर सुनना, अगर तुम योग्ये बनने के लिए कर्म नहीं करोगे, तो दूसरे लोगों के कर्म भी तुम्हें परभावित करने लगे, उधारन के लिए तुम्हारी प पतनी बिमार अपने कर्मों की वज़ा से हैं तुम्हारे कर्मों की वज़ा से नहीं तुम्हारे कर्म तो अच्छे हैं लेकिन क्या पता तुम्हारी पतनी के कर्म अतीत में अच्छे ना रहे हूं जिसकी वज़ा से वो बिमार हो गई हो और तुम्हारी पतनी के कर्मों की वज से खुद दुख छेल रहे होते हैं लेकिन जर्रा सोचो अगर तुम योगे होते तो तुम अपनी पत्नी का खुद इलाज करवा पाते उसकी बिमारी दूर करवा पाते और क्या पता अगर तुम योगे होते तो तुम्हारा किसी दूसरी स्थ्री के साथ विवा हुआ होता जो स्वस्थ होती लेकिन तुम योग्य नहीं थे इसलिए तुम अपनी पतनी की बज़ा से खुद दुख जहेल रहे हो अगर तुम योग्य वन जाओगे तो दूसरों लोगों के कर्म भी तुमें परभावित नहीं कर पाएंगे सन्यासी ने सोनु को चेतावनी देते हुए कहा कि याद रखना सोनु आपको वो नहीं मिलता जो आप चाते हो बलकि वो मिलता है जिसके आप योग्य हो इसलिए अपनी योग्यता को बढ़ाने पर काम करो उसके लिए कर्म करो कर्म का फल पाने के लिए कभी कर्म मत करो सोनु ने सन्यासी से हाथ जोड़कर एक सवाल पूछा कि महात्मन मुझे यह बताने की अनुकमपा करे कि मैं अपनी योगिता किस प्रकार बढ़ा सकता हूँ ताकि मेरा मुख्य कर्म मुझको खुद ढूंड सके सन्यासी ने बड़े ही सांस्वर में कहना शुरू किया कि भनते इसके लिए बड़े ही सरल सरल उपाय होते हैं सबसे पहला उपाय है कर्म करके भूलते जाओ तुम जो भी कर्म कर रहे हो अपने योगित बनने के लिए उस कर्म को करने के बाद भूल जाओ ये मत सोचो कि उससे तुम्हें क्या प्राप्त हुआ इसलिए कहा जाता है कि कर्म करो फल की चिंता मत करो अगर तुम फल की चिंता करोगे तो वास्तिविक्ता में तुम कर्म कर ही नहीं रहे हो अक्सर मनुस्य की पीडा का यह एक बहुत बड़ा कारण होता है वो सोचता है कि मैं कर्म तो अच्छे कर रहा हूँ लेकिन मुझे फल प्राप नहीं हो रहे हैं और यही पीड़ा उसके मन को ठेश पहुचाती रहती है उसको अपने लक्से से बठकाती रहती है किसी कर्म को करने के बाद अपना आँकलन जरूर करें लेकिन फल की चिंता ना क सोनु ने सन्यासी से सवाल किया कि महात्मन हम अपना आंकलन कैसे कर सकते हैं सन्यासी ने उत्तर दिया कि भंते जब भी तुम कोई काम पूरा करते हो इस तरह तुम खुद का आंकलन कर पाओगे कि तुम कितने ध्यान के साथ उस काम को कर रहे थे और जितने ध्यान से तुम किसी कर्म को करोगे उतने ही तुमारी योगता बढ़ते जाएगे और अगर तुम यूही बस पूरा करने के लिए किसी कर्म को करते रहोगे तो उस कर्म से तुम कभी भी योग्य नहीं बन पाओगे वो कर्म तो पूरा हो जाएगा लेकिन उसका फल तुम्हे प्राप्त नहीं होगा इसलिए अपना आंकलन इस परकार करो कि तुम्हारा ध्यान वहाँ पर ठिका हुआ था या नहीं था या तुम्हारे विचार तुम्हे भटका के ले गए थे और कोशिस करो कि तुम्हारे विचार अगली बार जब तुम ये कर्म करो तो उसी कर्म पर ठिके रहें इधर उदर दूसरी बातों में भटके न सोनू ने इस पर एक सवाल पुछा कि महात्मन जब भी हम किसी कर्म को करते हैं तो हमारा मन विचारों से ग्रस्थ हो जाता है वो तरह-तरह की बाते सोचने लगता है तो हम किस तरह अपने मन को एक ही कर्म पर ठिका कर रख सकते हैं इसके लिए कोई उपाय बताएं सन्यासी ने इसका उत्तर देते हुए कहना शुरू किया कि भनते जब भी तुम किसी कर्म को करते समय अपना पूरा भाव उसमें डाल देते हो तो तुम्हारे विचार उसी कर्म पर केंदरित रह सकते हैं पूरे निष्ठा, प्रेम और सदभाव के साथ किया गया कर्म तुम्हारे विचारों को इधर उधर नहीं भटकने देता विचार तभी तुम्हें दूसरी दिशाओं में बहा कर ले जाते हैं जब तुम उस कर्म को पूरी निष्ठा के साथ नहीं करते उसमें पूरा प्रेम नहीं डालते, उसमें पूरा भाव नहीं दिखाते जब ये तीनों चीजे तुम उस कर्म में डाल देते हो तो स्वभाविक रूप से तुम पूरी तरह उस कर्म में समलित हो जाते हो और तुम्हारा मन और मस्तिस्क एक ही जगा पर ठिका रहता है सन्यासी ने अपनी बात खतम करते हुए कहा कि अगर कोई इनसान कोई मनुस्य इन उपायों का सही तरीके से इस्तिमाल करता है उनका पालन करता है तो वो किसी भी कर्म के लिए अपने आपको योग्य बना सकता है और एक बार अगर वो योग्य बन जाता है तो उसी बचड़े की भांती उसका कर्म उसे अपने आप ढून लेता है सोनु को कुछ फलों के बदले जीवन भर का ग्यान मिल चुका था उससे सपश्टा मिल चुकी थी उसके सारे मन के सवाल खतम हो चुके थे उसने सन्याशी को प्रनाम किया और वहां से अपने घर के लिए निकल पड़ा रात हो चुकी थी और रास्ते पर अंधेरा चाया हुआ था वो इन बातों के बारे में बिचार करता हुआ अपने घर की तरफ निकल पड़ता है तो दोस्तो कैसी लगी ये कहानी आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दे तो मिलते हैं दोस्तो अगली कहानी में तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और हमेशा सिखते रहें